हाय एंड हेलो एवरीवन तो आप लोगों को पता है कि आज हमारी बीएमएस की काउंसलिंग चल रही है ऑफलाइन और बच्चे उन्होंने फोर फिफ्टी एट रैंक तक बच्चों को बुलाया था। 458 रैंक में अगर हम देखें तो हमारी जो रैंक थी वो 119 थी। That means उन्होंने 119 बच्चों के लिए बुलाया था अनरिजर्व कैटेगरी की सीट्स को फिल करने के लिए, ठीक है? तो मैं आपको बताऊँ, उन्होंने जो बच्चे वहाँ पे पार्टिसिपेट करने गए थे, उन्होंने वहाँ पे भी एक मेरिट लिस्ट बनाई है तो वो मेरिट लिस्ट मुझे अभी मिली है तो मुझे पता चला है कि वहाँ पे 58 बच्चे गए हुए हैं अनरिजर्व में, नो क्लास में, ठीक है? और एक बच्चा है जो कि है अनरिजर्व में पीएच क्लास का, ठीक है? तो एक पीएच की सीट थी हमारे रायपुर में और एक पीएच की सीट थी हमारी बिलासपुर में। तो रायपुर वाली फिल हो चुकी है, मतलब अब वो कन्वर्ट नहीं हो रही होगी हमारे अनरिजर्व कैटेगरी में, क्योंकि पीएच का बच्चा वहाँ पहुँच गया। तो पीएच का बच्चा एक ही गया है, लेकिन सीट्स दो थी, एक रायपुर में थी, एक बिलासपुर में थी। तो बिलासपुर वाली अभी अगर वो इस बार नहीं फिल होती तो सेकंड राउंड में फिर वो अनरिजर्व कैटेगरी में कन्वर्ट हो जाएगी अगर बच्चा नहीं पहुँचता है तो। ठीक है, अब अपन बात करते हैं इसकी कि भैया कट ऑफ क्या गया है। तो कट ऑफ ये गया है कि आपको पता है कि हमारे रायपुर में जो अनरिजर्व सीट्स है वो 21 है और एक पीएच है। तो पीएच वाला बच्चा गया था तो उसको मिल गया और अनरिजर्व सीट्स 21 है, तो जो 21 रैंक थी वहाँ तक मिल गया। जो उन्होंने मेरिट लिस्ट बनाई थी उस रैंक के हिसाब से हम बात कर रहे हैं, 21 रैंक तक मिल गया। तो 21 रैंक में जो मार्क्स थे वो थे बेटा फाइव जीरो फाइव। तो five zero five marks unreserved category का कट ऑफ गया है हमारे कहाँ का, रायपुर का, गवर्नमेंट आयुर्वेदिक कॉलेज रायपुर का, ठीक है। अब बिलासपुर की स्टार्ट होने वाली है काउंसलिंग, अभी लंच चल रहा था, अभी बिलासपुर की थोड़ी देर पहले स्टार्ट हो जाएगी, थोड़ी देर बाद में स्टार्ट हो जाएगी, पहले नहीं, थोड़ी देर बाद स्टार्ट हो जाएगी। तो वहाँ का अगर हम कट ऑफ देखें तो हम पता लगा सकते हैं वहाँ पे कितनी सीट्स है बेटा, बाईस सीट्स हैं। और हमें पता है कि वहाँ पे 58 बच्चे गए हुए हैं, तो अभी कहाँ तक मिल चुका है, 21 तक मिल गया। तो 21 में अगर हम 22 जोड़ेंगे तो 43 होता है, मतलब वहाँ पे जितने बच्चे भी गए हैं जिसमें जिसकी रैंक 43 है वहाँ तक मिल जाएगा। और 43 उस बच्चे की रैंक है जिसका मार्क्स है 469, तो 469 कट ऑफ जाने वाला है। मैंने कल के वीडियो में ही आपको ये बताया था कि गवर्नमेंट का जो अनरिजर्व कैटेगरी लिए, लिए कट ऑफ जाएगा वो 470 से 480 जाएगा। देखिए 469 जा रहा है। ये वो बच्चे हैं जो वहाँ पहुँच चुके हैं। अब अगर वो बच्चे गए हैं, उनका नाम है, वो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने गए तो वो एडमिशन लेंगे ही, है ना, इस, वो तो लेंगे ही, इसलिए तो गए हैं ना। अब अपन ये रजिस्ट्रेशन जिन्होंने कराया उनमें से देखो, आप देखो रजिस्ट्रेशन तो 458 मार्क्स ऊपर देखो तो 119 लोगों ने कराया था, लेकिन गए कितने सिर्फ वहाँ पे 58। अब ये पहुँच चुके हैं तो अब ये तो एडमिशन लेंगे ही। तो उस मेरिट के हिसाब से अगर हम देखें तो अभी अपन ने देखा कि जिसकी 21 रैंक तक थी, 21 सीट्स थी हमारी रायपुर में, तो 21 बच्चे एडमिशन ले चुके हैं क्योंकि वो तो वहाँ गए थे। और इक्कीसवीं रैंक जो थी वो कितने मार्क्स पे थे, 505 मार्क्स पे थी। अब इसके नीचे जो अपनी 22 सीट्स हैं वो 22 बच्चे वहाँ पे बैठे हुए हैं, है ना, इंतजार कर रहे हैं कि मेरा नंबर कब आएगा। तो अगर हम 21 में 22 को ऐड करें तो हमें पता है 43 आता है, 43 रैंक तक मिल जाना है। मतलब वहाँ पे जो मेरिट लिस्ट लगी है जिसकी वहाँ पे 43 रैंक है उसको कॉलेज मिल जाना है हमारा गवर्नमेंट बिलासपुर। अब जो एक सीट है वो अपने नेक्स्ट राउंड में कन्वर्ट हो जाएगी पीएच की, अगर अभी बच-, अभी वहाँ पे कोई नहीं पहुँचता है पीएच का तो।
अब अगर हम बात करें तो इसमें देखो ये UNRESERVED CATEGORY था, इसमें कोई भी कैटेगरी का बच्चा जा सकता था और सीट ले सकता था। तो मैंने देखा बहुत सारे लोग साहू लोग हैं तो वो ओबीसी के कहलाते हैं, क्योंकि मुझे पता है कि साहू ओबीसी कैटेगरी में आता है। तो ओबीसी कैटेगरी के बहुत सारे बच्चों ने जनरल से ले लिया, मतलब UNRESERVED सीट ले ली है, जिसकी वजह से जनरल को थोड़ा सा इससे लॉस हो रहा है। लेकिन अब क्या करें, वो हमारा सिस्टम है, उसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो फाइनल कट ऑफ है four sixty nine, four sixty, five zero five हमारा कहाँ का गया, रायपुर का, और फोर सिक्सटी नाइन कहाँ तक का जाने वाला है, बिलासपुर का, ठीक है। ये है UNRESERVED CATEGORY की बात। मैं हर दिन आपको बताते रहूँगा कैसी काउंसलिंग चल रही है, वहाँ पे क्या हो रहा है, जिससे आप अपनी तैयारी कर सकें। और हाँ, मैं रात में एक वीडियो और बनाऊँगा जिसमें बताऊँगा कि आज बच्चों से क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगे, क्या प्रोसीजर था, कैसे हुआ वहाँ पे, जिससे जो बच्चे कल जाने वाले हैं, परसों जाने वाले हैं या एक तारीख को जाने वाले हैं, उनको थोड़ा बहुत इस चीज़ का बेनिफिट मिले। चलो बाय बाय बच्चा पार्टी।